वहाँ से बस गिरी थी और जहाँ गिरी थी अब वो तस्वीर दिखाएं सचिन। इसी तरह मौत के आंकड़ों में भी धीरे धीरे इजाफा हो रहा है, जिनको देखने वाला कोई नहीं है।
अक्सर मैं बाजार चौक में बैठे रहा, जहाँ से हर रोज ये बस के कम से कम चार से छह दौरा होए। और जब देखो ना तो एक ब्रेकर में पड़े ना तो दोनों लाइट बग।
बस के शीशे, जो शीशा था वो किस तरह से यहाँ पर गिरा है, फूट गया है, पूरी तरह से चकनाचूर हो गया है।
वो चालीस बोला था ना बस में क्षमता है तब बता थे साठ सत्तर रही सोई की था मैं तो।
हाँ।
हाँ, जो हिसाब से हम रोज के देखन ना, आखिरी जो आदमी बन जाए ते सब झन जोरा के लटक पिटक के जाए वहाँ।
अगर आपके घर का कोई शख्स इस कंपनी में काम कर रहा होता, रात के आठ बज के पाँच मिनट पे इसी रास्ते से गुजरते हुए इसकी मौत हो जाती बस में गिर-, बस से गिरने के बाद, तो क्या होता? तस्वीर में आपको ये छाता नज़र आ रहा है। बारिश भी हो चली है, गर्मी और तपन थोड़ी कम हो गई है, लेकिन उस तपन से अभी भी, अ, वो गर्मी बरकरार है जो नौ तारीख की रात नौ बजे के करीब एक फ़ोन कॉल से शुरू होती है। नमस्कार, मैं सीमांत हूँ और कैमरे के पीछे सचिन भाऊ हैं और KPNews देखना शुरू कर चुके हैं। नौ तारीख को जो हादसा हुआ था, कुम्हारी बस हादसा, उस कवरेज को लगातार हम लोग स्पॉट से दिखा रहे थे। आज भी उसी स्पॉट पे पहुंचे हैं। ऊपर आप देख सकते हैं, ऊपर का एक, एक तस्वीर मैं चाहूँगा सचिन दिखाएं, वहाँ से बस गिरी थी और जहाँ गिरी थी अब वो तस्वीर दिखाएं सचिन। ये वो तस्वीर है और इन दोनों के दरमियान के हर एक तस्वीर को हमने बारीकियों से क-, अ, कवर किया था। बस को ले जाते हुए और बस को निकालते हुए, निकालने में क्या परेशानी हुई थी, लोगों ने किस तरह बचाने के लिए उसमें, अ, काम किया था, ये सारी चीज़ों को हमने कवरेज किया था। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ज-, बैग, झोला, चप्पल, तमाम वो अवशेष हैं जो उस बस में उन लोगों के साथ मौजूद, मौजूद थे। ये इतनी बेतरतीबी से पड़े हैं, इनका कोई देखने वाला नहीं है। इसी तरह मौत के आंकड़ों में भी धीरे-धीरे इजाफा हो रहा है, जिनको देखने वाला कोई नहीं है, उनकी बॉडी को लेकर के किसी भी तरह की शिनाख्तगी या किसी भी तरह का कोई जवाब तलब नहीं बताया जा रहा है कि आखिर और कितने लोग हैं। फिलहाल बारह लोगों के मौत की पुष्टि और लगातार यही खबर चल रही है। आपको दिखा दूं कि जिस तरह से, अ, ये बॉटल हैं, चश्मे के डब्बे हैं, सारे पेपर्स हैं यहाँ पर, हेलमेट हैं। आपको बता दूं कि आठ बजे के करीब जब ड्यूटी के लिए ये लोग निकलते थे और अंदर जाना थोड़ा सा जोखिम भरा भी हो सकता है क्योंकि दलदल है। मैं चाहूँगा सचिन दूसरे रास्ते से हम लोग अंदर जाने की कोशिश करें। डू नॉट एंटर का ये जो लगा हुआ है स्टिकर, ये उस दिन के लिए था जिस दिन यहाँ से बस को निकाला जा रहा था, ताकि किसी भी तरह की कोई अप्रिय घटना ना हो, इसलिए। लेकिन आज की जो तस्वीर है वो मैं स्पॉट से सोचा कि आपको दिखाऊं। आप कैमरे को सिर्फ स्पॉट पे रखेंगे सचिन, मैं चाहूँगा कि वहाँ पे दिखाएं आप। और ये देखिए बस जब इस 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 तरफ गिरी है और गिरने के बाद जो स्थिति हुई उस स्थिति को दिखाने के लिए हम लोग फिर देखिए बस के शीशे, जो शीशा था वो किस तरह से यहाँ पर गिरा है, फूट गया है, पूरी तरह से चकनाचूर हो गया है। चकनाचूर होने के बाद यहाँ पर जो डीजल है, बस जब पलट गई थी तो डीजल लगातार गिर रहा था और उस समय खुदा ना खास्ता अगर किसी के हाथ में कोई बीड़ी सिगरेट या किसी ऐसी चीज, कोई ऐसी चीज़ें संपर्क में आती जो जल, ज्वलनशील होती हैं तो एक बहुत बड़ा धमाका हो सकता था। और शायद जो यात्री घायल हैं और अभी इस वक्त अस्पताल में हैं, उन स्थितियों से जूझ रहे हैं, वो शायद नहीं रहते। तो ये सारी चीज़ें भी थी। कई लोगों के नाम सामने आए हैं, सवाल जवाब के लिए भी कई लोगों के नाम सामने आए हैं, लेकिन जवाब पुख्ता किसी तरह से नहीं मिल पाया। जैसे कि मैंने पहले भी सवाल उठाया है कि बस में कितने लोग थे, अब तक इसकी पूरी तरह से जानकारी नहीं मिल पाई है। मौत की पुष्टि को लेकर की संख्या में अब तक कितने लोग हैं ये भी पूरी तरह से जानकारी नहीं मिल पाई है। बहुत सारी चीज़ें हैं। आप किस पे किस पे सवाल उठाएंगे? आप पीडब्ल्यूडी पे सवाल उठाएंगे, आप आ, सड़क के जो किनारे किनारे, आज आपको एक स्थिति दिखाऊंगा सड़क के ऊपर की, लेकिन ये जो तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूँ ये तस्वीरें उस दिन की हैं और उस रात की हैं जिस रात बारह लोगों ने अपना, बारह लोगों के परिजनों ने अपना सब कुछ खो दिया था। सब कुछ इसलिए क्योंकि वो लोग काम पे जाते थे, काम करके लौट रहे थे और कुछ के घरों में तो सिर्फ वही काम करने वाले लोग थे जिनकी वजह से वो घर चल रहा था। ऐसे कई घर अब आ, किस स्थिति में होंगे, ये स्थिति अभी आप उनके घर जा कर के उनसे बातचीत करेंगे तब शायद आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। कुछ लोग भी हैं यहाँ पर, मैं उनसे बात करने की कोशिश करूँगा और इन बारीकियों को दिखाते हुए, देखिए ये बस का सीट है, मैं चाहूँगा सचिन थोड़ा सा क्लोज़ करें। ये बस की सीट होती है जो वो है और साथ में जुड़ी हुई थी, एक साथ टूट करके नीचे आ गिरी। हमारे साथ एक भाई साहब हैं और हम जब आए तो यहाँ पर ये मौजूद थे। का नाम है भैया आपके?
संजय वर्मा।
संजय वर्मा जी।
हम्म
तो आ, मैं ये कहा था कि का ये मतलब जो केडिया के जो गाड़ी रही से एकर का फिटनेस विटनेस टेस्ट होए बोलथे कि पहली बोलत रहिस कि 2021 तक फेल हो गई से, ओकर बाद एक रात के बाद बोलथे कि नहीं 2024 तक है, का चला थे ये सब?
हम्म हम्म इक्कीस तक ये सरासर झूठ नहीं बोले जाते, ऐसे लगते जैसे कि एकदम ना कोरा झूठ सफ़ेद झूठ टाइप के बोले जाते। भाई ऐसे रही से अक्सर मैं बाजार चौक में बैठे रहा जहाँ से हर रोज ये बस के कम से कम चार से छः दौरा होए।
हम्म। हम्म।
और जब देखो ना तो एक ब्रेकर में पड़े ना तो दोनों लाइट बग, दूसरा ब्रेकर में पड़े ना तो एक लाइट बंद एक लाइट चालू, तीसरे ब्रेकर में पड़े ना तो दोनों लाइट बंद।
हम्म। अच्छा, मतलब लाइट हम्म।
तो लगथे मोला एकर नहीं, ये पहले ही जो किस्त रही सोही तेन तीसरा ब्रेकर रही सोही दोनों लाइट बंद।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ। बंद होए के बाद
ओकर दिमाग में आइस नहीं बात कि होइस का मार दिस टर्न और नीचे।
हम्म।
भाई बारह जरूर बताथे, बाकी मोल नहीं लगत कि बारह, कम से कम सोलह सत्रह मैं सोचता हूँ कार की लाश निकालते हुए देखें जब क्रेन आइस ना तो क्रेन के रस्सी बांधे हूँ और नीचे उतरे में हैं यहाँ से बाइक लेके जैसे अभी हाँ तो बाइक लेके हाँ ओकर बाद तो देखे कि दोनों क्रेन नीचे उठाई।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
ओकर बाद एक बंदा तो सलामत रही से जो उठी से वो भागिस तुरंत कि बस दोबारा मत गिरे।
हम्म। हम्म, हम्म।
ओकर बाद ना एक एक करके एक एक करके जितना भी निकालेगी से शरीर, अब ओकर बाद निकाली सबके सब मृत, जितना जन भी निकाली यहीं से लेके से मैं यहीं पे खड़े रहे ये पानी में, बाकी सबके सब डेड रही से एक ही आदमी उठ के गीस बाहर।
हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म। सड़क निर्माण और बाकी सब बर अभी तो बहुत कुछ लगा दे है, ये सब लाइट लगा दे है, लाइट भी नहीं है यहाँ तो, लाइट नहीं रही से जब घटना हुई था।
और तोर घर के पास में बांधते से बांस और वो जो दो पुरुत के रस्सी बांधे है कितना दिन टिकी, करीब करीब दो हफ्ता, चार छः एक साल, फिर वहीं ये तो अपन ये मेरे बस में अतका झन मर गए करके ये केस बनीस।
हम्म, हम्म। दो हफ्ता। हम्म। टूट गई। हम्म।
ये तो बाजू वाला थोड़ा से आगे में जाबे ना वो देख वो तो पेड़ दिखा थे, वो पेड़ के पास में ना स्कूल के केडिया के स्कूल के जो सुमो चलते स्कूल बस, स्कूल बस की तरह सुमो चला थे, वो सुमो हा लइका लेक पलट गिरी सो मेरा करीब सात आठ लइका रही से एको जन नहीं मरीस, थोड़ा दूर में गिरी से करीब दस फीट हाइट है वो आगे, ये करीब करीब समझ ले समथिंग डेढ़ साल पहली।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। ये कब के घटना हुई? डेढ़ साल।
और एक लड़का तो मोर फ्रेंड है, ये मेरा ये दे ये दे ये दे ये दे पीछे ये दे ये ये दे मेरा ये मेरा ये मेरे ये दे गिर के मरी से ये मेरा एक नाम हमन लाला सोली बोलन, नाम कुछ अलग है।
कैमरे दिखाएंगे सर। हाँ। हम्म। खत्म हो गई से।
हाँ खत्म हो गई स्पॉट, यहीं पे गिर के मर गए वो।
हम्म।
ये मेरा ये मेरा ने बस में खत्म हो गए, वो मेरी स्कूल बस गिर गिरी से।
हम्म।
ये मेरा कुछ दिन पहली वो भैया नहीं खड़ी मोर साथ तेन बतात रही से, ये मेरा वो यह भी गाड़ी गाड़ी गिरी से चार सौ सात तीन लेबर वहाँ भी खत्म हो रही से, पर एकदम लेबर रही से केस दब गए, पेपर में नहीं आईस।
हम्म। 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 हम्म।
अभी मन थोड़ा से कंपनी वाला प्रोडक्ट हो गए तो आगे पेपर में तो किस्सा वैसे थे।
हम्म। ऐसा केस ला काबर दबा देथे, मतलब का कारण है?
आधा राजनीति आधा फंडिंग।
हम्म, पैसा मिलत ता।
अब समझ ले केडिया से उन्नीस गाड़ी पर डे के प्रोडक्शन है और अपन वेयर हाउस नौ गाड़ी पहुँचे है, दस गाड़ी जो पैसा जाए वो फंडिंग अवैध।
हाँ। हम्म।
जो वेयर हाउस केडिया से निकल के वेयर हाउस जाथे वो पैसा सरकार में जाथे, और जो केडिया से निकल के डायरेक्ट भट्टी जाथे वो सीधा सीधा हमार है एक दो जन नाम लूँ तो केस बन जी मोर ऊपर, तेकर नाम नहीं लेता, बाकी वो सीधा ओमन कलेक्ट करे बर अलग से जाए।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
मतलब एक भट्टी में दो गाड़ी दो बार जाए।
हम्म।
एक सरकारी जो पैसा ला का बोलते बोला स्ट्रांग रूम या कुछ बोलते बोला वो अपन भाषा में वहाँ जाए, और एक ठो अपन जो हाउस बोलते हैं वहाँ जाए।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा।
हाउस मतलब कुछ भी हाउस है वहाँ जाए।
हम्म। कंपनी भी कुछ पैसा वैसा दे थे कहा थे जो परिजन मन ला दे है बोलते।
देना चाहिए ना, नहीं दी वाला बात ही नहीं है, देना चाहिए।
हम्म।
मोर लेबर रहती तब हो देते हूँ मैं, हाँ मैं मोर क्षमता दस हज़ार के देते हूँ, ओकर क्षमता दस लाख के देना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम्म।
और का का कुछ है जेमे आप बता सकते हो?
अब एमा तो ये तो लगानी जगह है, एमा तो सरकार भी रोड नहीं बना सके ऐसे लगथे मोला।
हम्म। हम्म, हम्म।
मतलब मोर एक अनुमान बताता हूँ कि ककरो प्राइवेट जगह में रोड बनाए बर बहुत सारा अधिग्रहण लगही, अतका सारा खर्चा दे लगही, और पुल पुलिया भी बहुत लंबा बनाए लगही, तो उचित है कि कोई दूसरा तरफ से रोड बनाए, लेकिन ऑप्शन ये तो चालीस फीट है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा, ये लाइट जो लगे है अभी, पहली लाइट कब से नहीं रही से?
हम्म। मोर पैदाइश तो खैर जामगांव में के, बाकी उन्नीस सौ बयासी के जन्म हरे और नवासी में kumhari में हूँ बचपन से।
हम्म।
अब एती ओती तो भटकते रहा हूँ, बाकी भटक भटक के देखा था, आज तक जिंदगी में पहली बार लाइट देखा था मैं।
मतलब ये घटना के बाद लाइट लगे है?
अभी अभी आजे लगी हुई, आजे लगी, कल भी गुजरे मैं।
अभी, आज कल आज में लगे तैयारी चलत रही से।
हाँ हाँ, मोर लेटरिन जाके रास्ता हरे है, रोज गुड़ाकू हिस्से रहती आता हूँ।
हाँ, मतलब एकर से पहली नहीं रही सी यहाँ पे कुछ ऐसे है स्थिति।
हाँ हाँ
और बस के भी जो अ, लाइट रही से वो भी ऐसे रही कि अपन हिसाब से मतलब एक ब्रेकर आया तो बंद हो जाए, एक ब्रेकर आया तो चालू हो जाए।
हाँ हाँ, बस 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 सेम सेम, हाँ रोज के रोज के वो बस वैसे चलाए, पता नहीं कैसे चलाए वो।
ये कन
मोर तो बाइक के लाइट बंद होते भाई मैं चला नहीं सका, वो तो अत्ते बड़ बस ला चलाए पचास जन लेके, वो चालीस बोला था ना बस में क्षमता है ततके बता थे, साठ सत्तर रही सोई की था मैं तो।
हम्म। हम्म, हम्म। के जन रही? हाँ।
हाँ, जो हिसाब से हम रोज के देखन ना, आखिरी जो आदमी बन जाए ते सब झन जोरा के लटक पिटक के जाए वहाँ, अब बड़ झन रही सोई।
हम्म, हम्म। हम्म। ये स्थिति है भाई साहब, भाई साहब जैसे बता रहे हैं वाकई में।
हाँ, बता चालीस है।
अ, सचिन मैं चाहूँगा इधर आ जाएं थोड़ा। ये अ, सच है क्योंकि अभी तक आंकड़े बस में कितने लोग थे उनके नहीं आए हैं। जैसा कि भाई साहब ने बताया कि हो सकता है कि ओवरलोड लोग और ज़्यादा हों, हो भी सकता है। जानकारी अब तक हासिल नहीं हो पाई है।
आखिरी बस है, कंफर्म है आखिरी बस।
रोज़ाना गाड़ियां गुजरती थी, गाड़ी गुजर गाड़ी बस के बारे में जो जो हमने स्टोरी की है उसमें सबने एक कमेंट किया है कि गाड़ी का एक लाइट ही जलता था। मतलब जो लोग यहाँ के निवासी हैं वो देखते होंगे, और भाई साहब भी बता रहे हैं कि यहाँ से जब गाड़ी गुजरती थी तो इस तरह की चीज़। तो गाड़ी की कंडीशन और गाड़ी को देख कर के ये तो लगता था कि इसकी फिटनेस का टाइमिंग तो ख़त्म हो गया है, लेकिन ऐसी ख़त्म गाड़ियों को चला करके उन लोगों को ख़त्म करना कितना जायज़ था।
इसे आप दुर्घटना कहेंगे या एक तरह की ऐसी मौत जो वाकई में जिसको लेकर के मतलब जिम्मेदारों को सोचना चाहिए। आप देख सकते हैं लाइट लगा दिया गया है, मतलब लाइट नहीं थी, अब घटना हुई तो लाइट लग गई। हो सकता है लाइट कुछ दिन बाद बंद हो जाए, नहीं जले, फिर एक घटना होगी और ये जो बांस बल्ली से लगा हुआ है ये तोड़ करके फिर एक कोई बस गिरे, फिर से 12 से 14 लोग ऐसे ख़त्म हो जाएं और उसके बाद फिर से सरकार या फिर कोई भी ऐसा व्यक्ति जिम्मेदार हो जिनको लगे कि यहाँ पर आना चाहिए, लाइट लगाना चाहिए और लाइट लगाए। अब जो जिम्मेदार जिनके पास ये वीडियो जा रहा है वो थोड़ा सा सोचें, थोड़ा सा विचार करें, और विचार नहीं कर सकते तो वीडियो देख करके स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये सोचें कि अगर आपके घर का कोई शख्स इस कंपनी में काम कर रहा होता, रात के आठ बज के पाँच मिनट में इसी रास्ते से गुजरते हुए उसकी मौत हो जाती बस में गिर, बस से गिरने के बाद, तो क्या होता? क्या आप उसको सहन कर पाते? नहीं। तो इस नहीं के साथ कई सारे सवाल भी छोड़ रहा हूँ मैं कि क्योंकि संख्या को लेकर के अब तक जो हरकत हैं वो अब तक सामने आई हैं कि अब तक फ़िलहाल फाइनल रिपोर्ट नहीं आई है, लेकिन हर दिन हम एक फाइनल रिपोर्ट यहाँ पर तैयार कर रहे हैं आकर के, और रोज़ दिखाएंगे और रोज़ सवाल उठाते रहेंगे इसी कंपनी पे। जी भाई साहब, कुछ बोल रहे थे आप?
मेरे को लगता है जैसे कि ना बारह लोगों का मौत का खबर है इसमें।
हम्म। बारह लोगों की पुष्टि बता रहे हैं।
मेरे को लगता है पुष्टि है, सिर्फ पुष्टि है।
हम्म।
जिनके दावेदार है उनकी पुष्टि हुई है, जिनके दावेदार नहीं है, जैसे कि कोई अकेले नहीं रहता है, झारखंड से आके अकेले रह गया, राजस्थान से आके अकेले रह गया, वो अगर मरा होगा तो उसकी कोई पुष्टि नहीं है।
हम्म, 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 पुष्टि नहीं,
उसके परिवार में लग रहा होगा वो तो बदना काम कर रहा है केडिया में, यहाँ डेड बॉडी वहाँ सड़ रही होगी।
काम कर रहा है।
अब
जब संपर्क तीन चार दिन तक नहीं हो पाएगा तो हो सकता है कि
ये तो इंसान थे, इस कारण से केडिया की एक करतूत पता चली है।
और बस की जो तस्वीरें थी वो तो हमने दिखाई, एक यहाँ की ग्राउंड रिपोर्ट भी दिखाई, और इससे जुड़े क्या रिपोर्ट हैं वो भी हम आपको ज़मीनी हकीकतों के माध्यम से दिखाते रहेंगे। शुक्रिया।